हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू डिजिटल डिजिटल डिशेट्स कम्मूनेटी मैं हूँ जुल दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है आज हम लोग बिटकोईन की टेक्निकल एनल्सिस करके देखने वाले हैं दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि कम्प्लीट वीडियो आप मेरे साथ देखिए क्योंकि इसमें मैं बहुत सी चीजें कवर करूँगा बहुत सी चीजें हैं समझने के लिए जो आपको काफी हेल्प करेगा क्योंकि दोस्तों आप समय यूटूबं चैनल पर वीजट करते होंगे समय यूटूबर्स के मेरे आप देखते होंगे लेकिन मैं अश्यूर चाहता हूं कि कि जिस तरह के टेक्निकल एनल्सिस कि मैं पर रॉं यह करने जा रहा हूं तो दोस्तों बहुत ही बहुत rare आपको किसी भी YouTube चैनल पे ऐसी analysis देखने को मिलेगी दोस्तो दोस्तो बिटकोईन इधर काफी अच्छी एक momentum को पकड़ते हुए आगे बढ़ता चला जा रहा है काफी strongly उपर के तरफ आ चुक है जहां पे पहले 4000 डॉलर पे struggle कर रहा था जो उसको cross करने में काफी मस्रक्त करने पड़ी और आज उसने 2019 के highest point यदि च्छपन सो के level को टेच कर लिया दोस्तो ऐसा क्यों हुआ बिटकोईन इतना उपर कैसे आपाया अपने 4000 डॉलर के level को कैसे cross किया क्या reason है इसके पीछे और आगे price कहां तक जा सकता है हम क्या नया फिर से एक call time high जो पिछला था 2017 में क्या उसके ऊपर भी हम price को देख पाएंगे 2019 के अंदर इन सारी चीजों पर आज हम लोग discuss करेंग दोस्तों तो बिलकुल भी वीडियो को miss मत करिए और पूरा complete वीडियो आप मेरे साथ देखी दोस्तों और अगर आपको मेरी दीवी information पसंद आती है आपको लगता है कि मैंने जो भी बातें बताई जो price review मैंने आपके सामने किया उससे आपने कुछ सीखा तो प्लीज इस वीडियो को like करना मत दोस्तों और साथी साथ इससे अपने दोस्तों में भी शेयर कीजी जिससे की information सभी के पास पहुंसेगे दोस्तों को कि हर अदनीक मन में बहुत query होती ही बिटकोइन को लेके उसको नहीं पता हो तक कि बिटकोइन का price की moment क्या होने वाली है कैसे होने वाला है कहां तक जाने दोस्तों बहुत important वीडियो है जितने रहुत तक अप इस वीडियो को शेयर करेंगे तो सभी की knowledge update हो की सभी के पास एक सही information जाएगी और लोग इसके according आगे plan कर पाएंगे दोस्तों और दोस्तों अगर आप मेरे YouTube चैनल पर पहली बार visit कर रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों अगर आपको इस तरह की important और टेक्टिंग analysis के वीडियो देखने हैं और साथी साथ बेल आइकन को जरूर से जरूर प्रेस कर दीजिए जिससे कि जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसकी notification आपको तुरंत मिल जाए और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना करें और टाइम से उस वीडियो को देख पाएं दोस्तों तो दोस्तों वससे तो मैंने काफी वीडियो अपलोड कर रखी है मैं अपने चैनल के अंदर अब देख पा रहा है कि मैंने तमाम अलग-अलग coins को पर मैंने technical review अपने मेरे पिछले वीडियो देखे होंगे लगब लगब काफी वीडियो जो मैंने अपलोड किये हैं उनमें टार्गेट वगड़ा सब अचीव वे हैं अपनों को काफी हेल्प होई होगी और इसी तरह कि मैं और भी अच्छे वीडियो आपके लिए बनातर होंगा दोस्तों एक मैंने क्रिप्टो टुटोरियल कराम से एक प्लेइस्ट बना कर रखी उसमें मैंने सारे वीडियो जो भी मैंने अभी तक बनाए वो सारे अपलोड कर रखे हैं तो आपको अगर complete वीडियो देख सकते हैं जो आपके कोई से रियलेटेड हो मैंने तमाम वीडियो अपलोड कर रखें दोस्तों यह अपकी काफी हेल्प करेंगे दोस्तों तो चलिए दोस्तों लेट नहीं करते हुए सीधे चलते हैं चार्ट पे उससे पहले एक बार हम लोग कॉइन क्या कहता है उसके बाद हम लोग सीधे चार्ट में चलेंगे और देखेंगे कंप्लीट टेक्निकल अनलेसिस तो चलिए देख लेए दें दोस्तों तो दोस्तों हम लोग कॉइन मार्केट कैप वेबसाइट पर आ चुके हैं आप स्क्रीन पर सामने देख पा रहा होंगे दो कि यहां पर कहा हूं कि इस समय करेंट सिनरियो में मार्केट की पर्फारमिंस कैसी हो रही है इसक अदो मार्केट और बिटकोईन का डॉमिन अचे तरहे हैं और साथशाथ कि ट्विंडीफॉर आवर्स का वाल्यूम क्या है मार्केट के अंदर पार जोस्तों बात करें कुछ दिनदें को पहले मैंने आपको कौन-्मार्केट केप में दिखा तो वहां से लएके मार्केट केप में काफी इंप्रॉव्मेंट आया है मार्केट करें बीग देख रहे हैं की 184 बिलिंग का सपर्स मार्केट केप पहुंच चुका है और अगर 24 आवर की वाल्यूम की बात करें तो वाल्यूम भी 49 बिलियन को वाल्यूम है 24 आवर्स का और साती सात bitcoin डॉमिनेंस की अगर बात करें बिटकोइन डॉमिनेंज की अगर बात करें तो 53.8 डॉमिनेंस हो चुका है इंक्रीज होके चुकि आल्ट कोई के लिए बहुत यह खराब न्यूज एक तरह से कहा है क्योंकि दोस्तों कर विट्वाइन का डॉमिनेंस इंक्रीज होता चला जाता है जबकि अभी कुछ दिनों पहले जब आल्ट बहुत अचा परफॉर्म कर रहा थी काफी कॉइंस बहुत अच्छे परफॉर्म कर रहे थे और इधर आप देख रहे हैं कि जब बिट्कॉइन सदेन पॉम्प हुआ विट्कॉइन में एक बहुत अच्छी मुवम्मेंट आई तो सारे क्रिप्टो मार्केट केंदर सारे ओल्ट कोई बिल्कुल गिर गए उनमें कोई मुवम्मेंट नहीं है कुछ कोईन परफॉर्म कर रहे हैं अदर्वास पूरी अगर ओवरल मार्केट के बाद करें तो सारा पूरा मार्केट रेट जोन में आप देख पा रहे होंगे खानो से मैं बिटीप की की बाद करों बिटीप सी मार्केट की बाद कर रहा हूं तो दोस्तों डॉमिनेंस बढ़ने से और कॉन में कफी प्रॉब्लम आ जाती है और का इंवस्मेंट निकल जाता है लोग बीटीचि को होल करके बैठ जाते हैं कि आगे बीटीचिक मोमेंट बहुत उपर जाने वाली है तुसलिक बीटीचिक को होल कर लेते हैं और ऑल क्यान मे प्राइस का जा चुका है साथ ही थेरेंब भी थोड़ा बहुत प्लस है मार्केट में ओवराल मुवमेंट है प्लस है माइनस भी है रेड जोन भी है लेकिन बहुत अच्छी बिल्कुर्ट स्रॉंगली जो एक मार्केट होती हुग नहीं देखने को मिल रहा है यह सारी चीजें बिटकोईन के ऊपर प्राइज आने से ऐसा हो गया कि मार्केट में इतनी मुवमेंट इतने स्ट्रॉंगली प्राइस मूव नहीं कर रहा है बाकि वाल्ट के उपर अब देख रहे हैं पूरी मार्केट आपके सामने में दिखाना हो कौन मार्केट कैप है तो यह रीजन है द अगर सड़ेनली पॉंप होता है तो और बिटकोई एगार तो तो में प्रजक्ए मैं तो यह है अगर में मुवमेंट देखनी है तक हमें पहले बिटॉइन को स्टेबल पॉजिशन में देखना पड़ेगा जब बिटकोende स्टेबल होग उसके बाद में मॉस्take acabouूंग सामने कि मार्केट रेड जोन में हैं कुछ कोईनों को छोड़के और बीटीसी में बहुत मोमेंट है तो चलि दोस्तों बीटीसी के चार्ट पर चलते हैं और समझ लेते हैं कि बीटीसी की इस तेजी के पीछे क्या रीजन है और आगे हम BTC को किस प्राइस तक देख सकते हैं यह पूरी ब्रीफ एक टेक्निकर एनलिसिस मैं आपके सामने करने जा रहा हूं लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा और वीडियो को स्किप्ट मत कीजिए कि दोस्तों यह वीडियो बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है आप बन रहे हैं मेरे साथ में तो चलते हैं तो दोस्तों के बीटीसी यूएजडी के वीकली चार्ट के उपर आ चुक है यह बिटीस टाइम का चार्ट है दोस्तों यहां पर कि लॉंग टर्म सेनारियो कि हम दो देख लेते हैं कि बीटीसी का प्राइज कि क्या कहता है आने वर सहमें और अभी कर्ण सिच्वेशन में प्राइज की मॉम्मेंट क्या है दोस्तों भी आप सामने देख पार है जो मैंने मॉविंग एवरेज लगा कर रखा हुआ एक बलू कलर मॉविंग लगा घ्राख दिख रहोगा एक अब्रिड कलर यह रिजा मॉविंग एवरेज है दोस्तों मॉविंग एवरेज है और talk को दिख ओख एव फिफ्टी का कि सिंपल मोविंग एवरेज जिसे ऐसे में भी कहते हैं कि दोस्तों कि लॉंग टर्म सिनारियों के बात करें अगर हम देख देखना चाहें कि 2019 में बीटीसी की परफॉर्मस कैसे होने वाली है तो उसके लिए हमें दोस्तों का मोविंग एवरेज को लगाना अब पढ़ेगा जिससे हम देख पाएंगे कि लॉंग टर्म में बीटीसी कैसे परफॉर्म करने वाला करेंट सिच्वेशन में कि बीटीसी का प्राइज ने उपर आ चुका है कि हम आगे फर्दर उसकी मोमेंट अपसाइड हम देख पाएंगे दोस्तों तो दोस्त का मोविंग एवरेज के उपर बना रहता है दोस्तों के मोव एवरेज के उपर प्राइज आ जाता है तो यह माणके हम चलते है कि प्राइज में अब तेजी हमें आगे देखने को मिलेगी अब देख रहे हैं कि जो यह दोस्तों का मुविंग आवरेज है ब्लू कलर का इसके उपर प्राइज लगबर लगबर आ चुका है और इसके उपर प्राइज मौवमेंट दे रहा है तो हम यह समझेंगे कि अब प् जो यह चैनल है चैनल क अंदर प्राइज के स्मुथली मॉफ कर रहा है जो प्राइज नीचे से यह उपर के तरह आया था खरीश कैंड़ आपको कॉंटिनुवसली ग्रीन गंड़ दिख रहे थी और इसने यहां ब्रेक आउट दिया था ब्रेक आउट देने के बाद जो इस चैनल के यहां पर प्राइज ने टच किया उसका फिर इस चैनल के अंदर इसकी मोममेंट होने लगी प्राइज डाउंट्रेंड में चल ला था और इसका सपोर्ट लेते हुए दोस्तों के मुविंग एवरेज को सपोर्ट लेते हुए प्राइज अब लॉंग टर्म जो ट्रेंड लाइन है यह जो आपको दिख रहा है चैनल का इस लॉंग टर्म क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है वीकली चैट के उपर दोस्तों तो अगर इस इसको क्रॉस करके उपर प्राइज आ जाता है तो हम एक नया लेवल फिर से हम देख पाएंगे आए और साती साथ अब नीचे अब देख रहा है जो यह पर बड़े जो कैंदॉस देख रहे हैं वोल्यूम के कैंडल से बड़ी बड़ी जो केंडल्स हैं वो उसमें बहुत ज्यादा है और चोटी केंडल्स उसमें वॉल्म कम है तो ओवरल मार्केट बहुत अच्छी चल लिए और अगर आरसाई की दोस्तों बात कर लेते हैं तो आरसाई भी आप देख रहे हैं कि सुड़ेली यह सुपर प्राइज उपर से नीचे की तरफ आया था तो लगाता लिए नीचे मुमेंट कर रहा था थर्टी के नीचे भी प्राइज आके फिस अडेलियां से उपर की तरह मूप कर रहा है और अभी की अगर बात करें तो लगबर लगबर इसके फिर्टी टू क्या सपस का प्राइज चला आरे साइए भी बहुत स्ट्रॉंग ली उपर की तरह बढ़ ला है तो इसके बाद एक बार हम लोग डेली चार्ट पर भी देख लेते हैं दोस्तों डेली चार्ट क्या कहता है तो दोस्तों लोग बिटकोईन के डेली के चार्ट पर आ चुके हैं दोस्तों इधर देख रहे हैं जिसमें सब्सक्राइब इंपोर्टेंट चीज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि प्राइज में बहुत समय के बात यानि कि जो यह मोविंग एवरेज आप देख रहे हैं कि दोस्तों का मोविंग एवरेज है ब्लू वाला और रेड वाला जो है पाचास को मोविंग एवरेज है कि दोस्तों करें थोड़ा सा स्क्राइस करता हूं कैंडल को बहुत चोटा करता हूं तो आप देख पारें कि जो रेड जो 50 का मुविंग एवरेज है यह पीछे से लगातर उपर के तरफ ही था अगर और भी पीछे बात करों तो देखें आप उपर के तरफ बना हुआ था प् गोल्डेन क्रॉस ओवर दोस्तों जो पिछली बार हुआ था वो 2015 में हुआ था और उसके पास से प्राइज लगाता रही है यह उपर के तरफ बना हुआ था दोस्तों उसके बाद यह जो क्रॉस ओवर हुआ नीचे की तरफ आप देख रहे हैं इसे डेट क्रॉस ओवर कहते हैं और जो उपर की तरफ क्रॉस ओवर तो गोल्डेन क्रॉस ओवर ता गोल्डेन क्रॉस ओवर फिफ्टीन में हुआ था और यह डेट क्रॉस ओवर के अगर बात करें दोस्तों य मार्च 18 की बात है यह डेट क्रॉस ओवर हुआ था उसके पास से जब यह क्रॉस ओवर को प्राइज नीचे आया यह देख रहे हैं तो लगातार मार्केट तब से पूरी अठारा सन अठारा में हम लोग पूरी मार्केट को ने रेड जोन में देखा खास दोर से बीटी सी को ल प्राइस दगजा तर एक नए लोग पर बनाता चला गा और हम लोग ने यहां पर तीन हजार करें कि देखा था अगर आपने गॉर किया हो गा तो तो उमनों नहीं हजार पर बीटी सी को टच कर गया थे लोगों को कहने तक के अब धाय जार थे बीटी सी चला जाएगा और बाते हो रही थे उस समय और काफी लोग डर रहे हुए थे कि बेटी सी ऐसा नहों जीरो पर चला जाए और फिर सड़नली यहां से फिर मार्केट करवट लिया मार्केट ने उपर पंप हुआ ओधे रिकरक मार्केट उपर आने लगा और दोस्तों यह जो मुविंग अवेरेजे 50 का और यह दोस्तों को मुविंग अवेरेज पर यह अब देख रहे हैं पॉइंट यह गोल्डेन क्रॉस होने जा रहा दोस्तों दोनों आपस में थोड़ा सा बड़ा करके दिखा लेता हूं यह दोनों ही आपस में क्रॉस हो रहे हैं बलकुल दोनों प क्रॉस ओवर है दोस्तों जिसके वाइसे प्राइज में इतनी तेज पंप आया अगर गुल्डन क्रॉस ओवर हो जाता दोस्तों तो डेफिनेटली हम लोग प्राइज को एक नया हाई बनाते वे देखेंगे 2019 में तो यह बहुत इंपॉर्टन्ट है दोस्तों यह बताने की बात है आपको यह कहीं भी नहीं पता चलेगा कि ऐसा जो रीजन इसके पीछे वो क्या है वो मैं आपको यहां क्लियर कर रहा हूं कि 200 का मुविंग एवरेज और 50 का मुविंग सिंपल मुविंग एवरेज का यह जो गुल्डन क्रॉस है यह बहुत इंपॉर्टन रूल प्ले करेगा अगर यह पुरा क्रॉस ओवर पूरी इस फ्लैक बना हुआ है और इस अप्टेंड चैनल के अंदर प्राइस कॉंटिन्यूसली दर देख रहे हैं ग्रीन ग्रीन केंडल बनती चले जा रही है और इसको क्रॉस कर रही दोस्तों और इसके बाद आप देखें तो दोस्तों पर आरसाई के बात करें तो आरसाई भी आप देख रहे हैं कि इस जिए पर थर्टी के लेवल को टेच्च किया था और टेच्च होने पर यहां से कॉंटिनूसली ऊपर आया थोड़ा सा डाउंट्रेंड में आया वस्तर काता हास सेवंटी के लेवल को क्रॉस होने के बाद ठेच्च का पाद प्राइस नीचे ड्रॉप उन्यटा हु क्योंकि इस बहुत ज्यादा एक्टिव वौल्यूं बहुत ज्यादा है VTC इस वज़े से जो है प्राइस नीचे ड्रॉप नहीं होरा प्राइस उपर के तरफ बलता चला जा रहा दोस्तों यह सीन था और अगर एक बात बताओ कि अभी जो अप्रेंड में यह चैनल पर जो चल रहा है प्राइस यह जो उपर रेजिस्टेंस आपको देख रहा है जो कि आवर फोर में तो यह इसके उपर क्लोजिंग हो चुकी है लेकिन डेवन में अगर इसके उपर क्लोजिंग हो जाती दोस्तों तो एक और बुलिस मोमेंट हम देख पाएंगे और अभी आप सामने देख रहा हूंगे दोस्तों जो मैंने नीचे ग्रीन कलर का आपको रेक्ट अगर बात करें तो लगबग लगब 37-37 का डॉलर का एरिया है बहुत स्ट्रॉंग एरिया है दोस्तों प्राइज इसके नीचे अभी जाने कि तो दूर दूर संभावना नजर नहीं आ रही है एक बहुत स्ट्रॉंग एरिया है और अगर पिंक वाली के बात का जो पिंक रि सर श।ट सो के आस-पास का एलिया है जो कि बहुत ही यह दुमिक है स्टॉंग और अभी जो प्राइस की मूमन हो रही है और अगर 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 दानी जो आप देख रहा हूंगे यह रेस्टेंस आपको जो दीख रहा है उपर इसको क्रॉस होने के बाद दोस्तों डेफिनिटली हम लोग जो प्राइज नेक्स देखेंगे वो 67 इसके लाभा हम लोग एक बार देख लेते हैं कि आवर फॉर में यहापर मुण इंट्री लेते हैं महां पर क्या पोजिशन है महां प्राइज क्या कहता है दोस्तों तो इधर आप देख रहे हैं इसमें प्राइज लगातार अप्ट्रेंड चैनल के अंदर मोमेंट देता हूँ सीरे सीधे प्राइज उपर की तरफ चला जा रहा था दोस्तों और इसने जो यह रेजिस्टन्स था जो मैं अधर डेवन पप को दिखा रहा है इसको उपर क्लोजिंग दिये चुका है और एक और इसने यहां पर जो फ्लै इस फ्लैग आपको दिख रहा होगा तो इसमें मैं अगर बात कमूं तो यहां क्रॉस किया क्रॉस है थोड़ा से उसकता प्राइज हलका सहीं से ड्रॉप करें रिटेस्ट करें रिटेस्ट करने वह सीधे डारेट प्राइज जो है उपर के तरफ मूफ हो जाएगा दोस्तों अगर प्राइज अभी रेस इसको क्रॉस जुग किया है दोस्तों अगर लिटेस्ट करें तो थोड़ा से नीचे हलका से प्राइज आ सकता है फिर डाइटली प्राइज उपर हिट करें और उपर की तरह हम प्राइज की मोमंट अब देख पाएंगे दोस्तों कि ओए तो काफी अच्छा चार्थ है दोस्तों अगर हम बात करें एकन रांक टम कर कि अगर मंघू갈ा जाता हूं मंघूओ इकन में चले अधर सब्लेख करेंश यांध्यियृ पर दिखी hilarious और भी बॉलीश चंडल को दिखिए और मंठरी चार्ट कर भी ёग्र तो वेकली चार्ट में भी आपको देख रहा हो कि कॉंटिनुसली बुलिश स्केंडल बने हुए हैं इसको बदर डेली चार्ट के बात करूं तो डेली चार्ट में भी आप देख रहे हैं कि लगतार बुलिश स्केंडल कॉंटिनुसली बने हुए हैं इसको देखके दोस्तों आप समझ सकते हैं आवर फोर पे भी देख लिए आवर फोर पे भी कॉंटिनियूसली अप्टेंट चैनल में प्राइस चला कॉंटिनियूसली बुली स्केंडल बनता हुआ बेल्कुल उपर चला जा रहा है तो आप देखने ओवर अवरल मन्थली चार्ट से लेके आवा फोर के चार्ट तक हमको सिर्फ बुलिश प्राइजी मुवमेंट दिख रहा है साथी साथ जो गोल्डन क्रॉसोवर होने जा रहा है 50 और 200 के मौविंग एवरेज का यह बहुत ही इंपोर्टन रूल प्ले करेगा दोस्तों एक नए उचाईयों को हम देख पाएंगे बीटिसी को 2019 के अंदर तो यह सारी इंफॉर्मेशन थी जो मुझे आपको देनी थी वीडियो जरूर थोड़ा सा लंबा हो गया दोस्तों लेकिन सारी चीज़े क्लियर करना बहुत जरूरी था आपको बताना जरूरी था जिससे कि आपको यह पता चल पाएं कि इसके पीछे रीजन क्या है वे टेच कर सकता है ब्लकुल बुलिस मॉधमेंट है दोस्तों उस लेवल को क्रॉस करने के बाद हम आगे फर्दर डिसाइट करेंगे कि अब बीटीसे कहा तक जा सकता है तो उसके बाद दोस्तों कर बीटीसी कर अब बीचे से मॉधमेंट देख पाएंगे तो अभी फिरह बीटीसी में मोमेंट है बीटीसी चल रहा है और में थोड़ी सी डाउंट्रेंड हम देखेंगे देखना पड़ाईगा अभी और कौम इतने परफॉर्म नहीं कर पाएंगे तो तक बीटीसी का प्राइस सेटल नहीं हो जाता दोस्तों यह सारी इंफोर्मिशन थी दोस्तों आ मिल पाया मेरे वीडियो से तो प्लीज इस वीडियो को लाइक किजिएगा शेयर किजिएगा और साथ जी सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा दोस्तों इसे के साथ इस वीडियो को यहां समार्थ करते हैं मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टेक्नि